ओम श्री विद्यायनमा मित्रो ग्रहन काल के दौरान कुछ विशेश मंत्रों का जाप अगर कर लिया जाए तो ना सिर्फ ग्रहन के पुरे परभाव से पचा जा सकता है बलकि कई तरह के लाब भी प्राप्त किये जा सकते हैं इस वर्ष दो हजार बाईस में आठ नमंबर दो हजार बाईस को इस साल का अंतिम चंद्र ग्रहन पटने जा रहा है या कोई भी चंद्र ग्रहन हो चंद्र ग्रहन काल हो के मंत्र विशिष आज में आपको जो चंद्र ग्रहन में ही ग्रहन सूर्य क्रहन भी होता है परंतु चंद्र ग्रहन में ही जो मंत्र सबसे जादा लाबकारी है वही मंत्र में अपनी इस वीडियो में आज आपको बताने जा रहा हूं ग्रहन का ज्रश्यकाल भारत के अलावा भी कई सारे भारत के बार और भी देशों में दिखाई देगा ये ग्रहन अब ग्रहन के दौरान कीरे मंतरों का जाप करना चाहिए ये एक ऐसा मंतर पहला मंतर में आपको बताने जाला हूँ जो कोई भी व्यक्ति बड़ा हो बोड़ा हो वच्चा हो भगवान मिश्णों की प्रसंदा के लिए और अपने जीवन में आईवे दुखों को दूर करने के लिए भगवान मिश्णों के इस मंतर का जाप कर सकते है यह मंतर है ओम नमो भगवतेवा सुदेवाया गर्बवती इस्त्री भी गर्ब में पल रहे बच्चे को सुरक्षित करने के लिए इस मंदर का जाब कर सकते हैं इसके लिए किसी माला की भी आवश्कता नहीं है इसके अलाबा जीवन में आ रही कष्टों के निवारण के लिए शरीर में आ रही रोगों की व्यादियों के लिए चाहे कोई रोग छोटे से छोटा हो बड़े से बड़ा हो जब रोग शरीर के अंदर आ जाता है रोग शरीर को घेर लेता है तो उस शरीर को पीडित करके मानसिक रूप से आत्मा को और मस्तिश्क को भी पीडित कर देता है ऐसे में ग्रेहन काले कहता सहम है जिसमें आप अपने शरीर की प्रबलता के लिए रोग मक्ति के लिए भगवान महा मर्त तुन्जै के मंतर का जाब कर सकते हैं इसमें दो मंतर मैं आपको पताने जा रहा हूं जिसमें शिव गाइत्री का जो मंतर है वह सर्वोत्तम है जो हर कोई कर सकता है ओम तत्पुरुशाय भिदमाहे महादेवा यधीमही तन्नो रुद्रह प्रचोदयात इसके अलावा जो इनके उपर शरीर की प्रबल रूप से कश्ट आ रहा है जो प्रबल रूप से शरीर को जिनका परेशान है उनके लिए सबसे सर्वोत्तम मंत्र महामृत्युन्य मंत्र ही है ओम रोम जूम सहा ओम भूर भुवह स्वहा ओम त्रयंबकम यजामहे सुगंधिंपुष्टिवरधनम्मा गुरुवारुकमिवबंधनान रित्योर्मुक्षियमामृताता ओम स्वहा भुवह भूव ओम सहा जूम हरोम ओम इसके लाव़ जो जिन लोगों को शत्रू बड़ित कर रहे हैं शत्रू बादित कर रहे हैं के कारियों में शत्रू रोक लगा रहे हैं या किसी भी प्रकार से बाईया या आंतिक रूप से शत्रू परिशानी करें उनके लिए सर्वोत्तम है कि वैं ग्रहन काल में मा पीतांबरा बगलाम की एविकाब मंत्र पढ़ें मंत्र जाब करें मंत्र सुने ओम लीम बगलाम की सर्व दुष्टानाम वाचम मुकम पदम अस्तंभया जिवाम कीलाया बुद्धिम मिनाशया लीम ओम इसके अलावा जिन्हें लक्ष्मी प्राप्ति में कठिना ही हो रही है जिनके पास पैसा आता है रुकता नहीं धन से जोड़ी भी कोई भी समस्या है महालक्षमी का तांत्रिक मंत्र ग्रहन काले में जब करें तो उन पे महालक्षमी की विशेश कृपा इस पूरे वर्ष और महालक्षमी की हमेशा उन पे कृपा बनी रहेगी इसके लावे ये मंत्र उनका सिद्ध हो जाएगा जब जब भी लक्षमी सम्मंदित समस्या का वे सामना गरी तब तब इस मंत्र का जाब करके वे उन्हें उस परिसिदी से निकल सकते हैं और फिलाल में आ रहे ही लक्षमी सम्मंदित समस्या का निवाराना भी कर सकते हैं तो लक्षमी प्राप्ति का तांत्रिक मंत्र ओम श्रीम हरीम क्लीम एम ओम स्वाहा ये मंत्र लक्षमी प्राप्ति के लिए अचूग रामवान सिद्ध होगा इसके लावा नोक्री व्यापार बढ़ाने के लिए और व्यापार बढ़ाने के लिए ओम श्रीम हरीम श्रीम कमले कमलालाये प्रसीदा प्रसीदा श्रीम हरीम श्रीम मालक्षमी नमहा इस मंत्र से में तरो नोक्री व्यापार बढ़ाने विशेश प्रकार के व्रद्धी होने लिए चंद्र ग्रहन मंत्र में चंद्र ग्रहन के काल में गर्भ वतिस्त्रियों के लिए विशेश करज मंत्र हैं जो उनके लिए लाब भी देगा और उनके लिए सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है ओम क्लीम देविकी सुत गोविंदा वासुदेव जगत्पते इसके लावाँ जिनकी जन्म पत्रिका में चंद्रमा को मन कहा गया है तो ऐसे में यदि चंद्रमा पहले से पीडित है और उपर से ग्रहन का ला जाए तो उसमें चंद्रमा और भी जादा पीडित होने की संभावना रहती है इसके लावा आप कुछ बाईय सिंटम से भी पता कर सकते हैं कि आपका चंद्रमा पीडित है जैसे की मन का अशान्त रहना एकांत में टेंशन का माहूल होना चिंता आना मदर का माता का स्वास्ते खराम होना शरीर के अंदर रोग परती रोदक छमता का कम होना बलड के अंदर शरीर में रट के अंदर विकार आना रात को सोते समय अजीव गरीब सपने दिखाए देना और भिन भिन प्रकार से बार बार बुकार आना नाक कान गले के रोग होना शरीर के अंदर कफ बना रहना फेफडे और छाती सम्मंदित रोग होना ये कुछ इस प्रकार के सिंटम्स हैं यदि आप इन सिंटम्स को देख रहे हैं तो आप जान जाएए कि आपका चंद्रमा यहां पीडित हो रहा है आपके लिए चंद्रमा के विशेश मंत्र हैं जिनको आप गहन काल में चंद्र गहन काल में जब करें तो विशेश प्रकार से आपको लाब सबसे पहला मंत्र ओम श्राम श्रीम श्रोम सह चंद्रमसे नमहा दूसरा मंत्र ओम सोम सोमाय नमहा ठीसना मंत्र ओम चम चंद्रमस्जे नमः चौथ्व मंत्र ओम ऐम क्लीम सोमाय नामाय नमः और पांच्वम मंत्र ओम शितानशू भिवानशू अमरितानशू नमः इनल्मे से strip यह तांत्रिक मंत्र बीजाक्षर लगे हुए हैं और सबसे उत्तम चंद्रमा की और क्रिपा पराप्त करने के लिए चंद्रमा को अच्छा करने के लिए आप चंद्रमा के पत्से भी और जो अपने वेद कामनाओ की पूर्दी के लिए ग्रहन कालवे मंतर जब करना चाहते हैं उनके लिए भी वीडियो अच्छी लगी होगी तो इनको वीडियो अच्छी लोगी होगी होगी भी लाइक और शेर अवश्य करें और कमेंट करके हमें बताएं कि आपको अगली साधना या किस मंतर का आप ग्रहन काल में जाप करना चाहते हैं तो उससे जुड़ी वीडियो फिर में आपको जल्द ही इस वीडियो के लिंक में या अलग से वीडियो बना करके डालके अपलोड करते हुआ तो चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर दें इस प्रकार की और वीडियो देखने के लिए ओम श्री विद्याय नमा